icai का एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है जो कि सब स्टूडेंट को जानना चाहिए रिलेटेड टू ca exams, ठीक है, जो मई 22 का एग्जाम्स अभी हुआ उन बच्चों के लिए वीडियो है। ग्रुप 2 वाले बच्चे ये वीडियो को बाद में देखें, अभी अपना पढ़ाई करो, जब ग्रुप 2 दे दो तब ये वाला वीडियो यहीं पर रहेगा, आकर के देख लेना, ठीक है। इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट्स में अगर आप क्लिक करते हैं तो इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट्स में जब आप क्लिक करते हैं तो आप देखेंगे फोर्टीन्थ मई का ये नोटिफिकेशन है, observation of the candidates on the question papers of CA examination. CA inter, ca final वाले बच्चों, अगर आपको क्वेश्चन पेपर में कुछ भी गलती दिखाई दिया है, ठीक है, कि यार ये क्वेश्चन पेपर में ये क्वेश्चन गलत था, ये इंफॉर्मेशन प्रॉपर नहीं था, जैसे लॉ के क्वेश्चन पेपर में मैंने ऑलरेडी बता रखा है 5 मार्क का, अ, गलती था, एक मिसप्रिंट था, ठीक है। वैसे ही अगर आपको और भी कोई क्वेश्चन पेपर में कोई भी प्रकार का गलती नजर आता है, कुछ भी आपको ऑब्जर्वेशन अपना लगता है, ठीक है, वो ऑब्जर्वेशन, वो ऑब्जर्वेशन जो है वो आप एग्जामिनेशन डिपार्टमेंट को लिख सकते हैं icai का, और लिखना चाहिए आपका जो भी ऑब्जर्वेशन होता है exam feedback at the rate I C I dot in बोलकर, exam feedback at the rate I C I dot in पर आप ईमेल कर सकते हैं और, uh, स्पीड पोस्ट भी कर सकते हैं, बट स्पीड पोस्ट क्यों करोगे यार, ईमेल का फैसिलिटी यूज करोगे, स्पीड पोस्ट इस एड्रेस पे कर सकते हो, लेकिन आपको अपना नाम बताना पड़ेगा, registration number, roll number, email ID and mobile number, ये 5 डिटेल आपको देना पड़ेगा। डरो मत, इसे कोई मार्क्स वार्क्स तुम्हारा कोई नहीं काट लेगा। तो पक्का से ये वाला जो है ना, अगर आपको लगा कोई क्वेश्चन पेपर जो है बहुत ही हाई लेवल का आ गया, आउट ऑफ सिलेबस कुछ क्वेश्चन आ गया, कुछ मिसप्रिंट्स नजर आया, कुछ डेटा का कमी नजर आया, अपना फीडबैक आप exam feedback at the rate I C I dot in को पक्का से लिखें। दैट्स इट, ठीक है। और हाँ, हमारे यहाँ पर जो नए बैचेस हैं ग्रुप 2 के फॉर नवंबर 22, 1 जून से स्टार्ट हो रहे हैं, और ग्रुप 1 के जो हमारे बैच कंप्लीट हो चुके हैं नवंबर 22 के लिए, तो उसका latest recording fully ready and available for you guys. Take care, lots of love, bye bye.